नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह balaji_study_adda में आप सभी का स्वागत है। डीएलएड के अलग अलग बैच के रिजल्ट कल आपके घोषित हो गए हैं और उसको लेकर के रिजल्ट आप देख आज पाएँगे, जिसका यहाँ पर आप देख पाएँगे पूरा नोटिफिकेशन, जिसमें आज दिनांक सात दस दो हजार तेईस यानी कि कल की बात की गई है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज की अध्यक्षता में राज्य विधान शिक्षा संस्थान उत्तर प्रदेश प्रयागराज के सभागार में परीक्षा नियामक प्राधिकारी समिति की बैठक हुई, जिसमें डीएलएड द्विवर्षीय जो पाठ्यक्रम है परीक्षा वर्ष जुलाई 2023 सेमेस्टर का परीक्षा फल दिनांक सात दस दो हजार तेईस को आपका जारी हुआ। अब यहाँ पर आप सभी बैच वाइज यहाँ पर रिजल्ट देख पाएँगे, जिसमें जो अवशेष बैच है उनकी भी बात की गई, जैसे बीटीसी 2015 है जिसमें यहाँ पर सेमेस्टर लिखा हुआ है, जैसे फर्स्ट सेमेस्टर टोटल जितने स्टूडेंट्स थे वो, जिसमें से प्रेजेंट कितने रहे, एब्सेंट कितने रहे, इनकम्प्लीट रिजल्ट कितने का रहा, या ये वाली वैल्यू लिखी हुई है, ऊपर वाला तो सीरियल नंबर है। उसके बाद यूएफएम जिसमें अनफेयर मीन्स फुल फॉर्म होती है, नंबर ऑफ फेल स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं और पास स्टूडेंट यहाँ पर हैं। ये तो आप यहाँ पर अभ्यर्थियों की संख्या कम देखेंगे जितने अवशेष बैच हैं। यहाँ से आप देखेंगे नीचे से डीएलएड 2022 सबसे ज्यादा अभ्यर्थियों की संख्या यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो 92,424 ऐसे अभ्यर्थी थे टोटल जिन्होंने परीक्षा को लेकर आवेदन इसमें किया था, परंतु प्रेजेंट आपके 89,193 रहे थे, एब्सेंट 3,221, इनकम्प्लीट रिजल्ट 286 अभ्यर्थियों का, यूएफएम तो चलिए किसी का नहीं है। फेल स्टूडेंट की संख्या आप देखिए यहाँ पर 50,107 अभ्यर्थी यहाँ पर देख रहे हैं, 92,000 के करीब कुल अभ्यर्थी, जिसमें से 89,000 के करीब प्रेजेंट अभ्यर्थियों में से 50,000 अकेले फेल हो गए हैं और पास कितने हुए हैं, 38,810 अभ्यर्थी जो है पास हुए हैं। ये आप आंकड़े देख पा रहे हैं 2022 के। सेम चीज यहाँ पर आप देखेंगे 2021 को लेकर के, तो यहाँ पर थर्ड सेमेस्टर को लेकर के आप देखेंगे, जो 2022 था वो फर्स्ट सेमेस्टर था। यहाँ पर टोटल स्टूडेंट्स 80,136 हैं, जिसमें से 79,340 अभ्यर्थी हैं जो कि प्रेजेंट हुए थे। अब यहाँ पर एब्सेंट 796, इनकम्प्लीट 54, यूएफएम 3 रिजल्ट, पास से पहले फेल देखिए यहाँ पर तो 19,540 हैं। यहाँ पर अभ्यर्थियों के फेल जो स्टूडेंट्स हैं उनकी संख्या आपको कम देखने को मिलेगी, परंतु पास स्टूडेंट की संख्या ज़्यादा देखने को मिलेगी 59,743। तो आप साफ अंतर यहाँ पर देख पा रहे हैं कि डीएलएड 2022 का जो रिजल्ट है फर्स्ट सेमेस्टर का, वो बहुत ही ज़्यादा अभ्यर्थी फेल हुए हैं यहाँ पर। और कारण क्या है एक्चुअल में, कारण सबसे बड़ा आपको पता है कि फ़र्स्ट सेमेस्टर होता है तो बहुत से अभ्यर्थी विद्यालय ही नहीं जाते हैं, डायरेक्ट एग्ज़ाम देने पहुँच जाते हैं। बहुत से केवल आखिरी में दो चार किताबें, मैराथन और यही सारी चीज़ें देख करके चले जाते हैं और इस कारण से बैक लगती है। और एक बार बैक लग गई तो आप बैक देते देते क्लियर करते ही रह जाएँगे। इस प्रकार की लापरवाही बिल्कुल ना करें। तो डीएलएड 2022 का था या 2021 का था, इसी प्रकार डीएलएड 2021 यहाँ पर बैच के फ़र्स्ट सेमेस्टर का भी रिज़ल्ट देख पाएँगे। तो टोटल स्टूडेंट 56,738 थे, जिसमें से आपके लगभग 56,450 अभ्यर्थी ऐसे थे जो कि यहाँ पर प्रेजेंट रहे थे। पास देखेंगे यहाँ पर तो लगभग लगभग आधे ही हैं। फेल स्टूडेंट की संख्या उनतीस हज़ार तीन सौ छियानवे और पास देखेंगे तो छब्बीस हज़ार नौ सौ चौवालीस करके। इसी प्रकार यहाँ पर और ऊपर देखेंगे तो 2019 बैच का भी इसी प्रकार दिया गया है। यहाँ पर भी देखेंगे तो कुल इक्कीस हज़ार तीन सौ तेरह अभ्यर्थियों में से फेल नौ हज़ार छः सौ चौंतीस रहे और ग्यारह हज़ार छः सौ सत्तावन पास रहे और बाकी अभ्यर्थियों की संख्या तो इसमें कम है। सबसे ज़्यादा आप देखेंगे तो डीएलएड 2022 का ही रिज़ल्ट है जो गड़बड़ गया है फ़र्स्ट सेमेस्टर का। ऐसे अभ्यर्थियों को आगे ध्यान रखना है कि अगली बार में एक बार में बैक जो है वो क्लियर हो जाए। अब बाकी नीचे ये लिखा है कि डीएलएड जो बीटीसी 2015, डीएलएड 2018 और 2021 परीक्षा वर्ष जुलाई 2023 का परीक्षा फल दिनांक सात दस दो हज़ार तेईस को घोषित किया गया है। परीक्षार्थी अपना परीक्षा फल आठ दस दो हज़ार तेईस को दो बजे से, यहाँ पर देखिए क्लियर तारीख लिखी है, कब से रिज़ल्ट देख पाएँगे, आठ तारीख से जो है वो देख पाएँगे और दो बजे से वेबसाइट ये है official website B T C exam dot in, इस पर रिज़ल्ट अपना देख पाएँगे। तो आज ही आप देख पाएँगे दोपहर के दो बजे से। बाकी बाकी यहाँ सायकाल वर्ड यूज़ किया गया, मतलब दोपहर की बात, प्रातः की बात नहीं की गई है, नहीं दोपहर का ही दो बजे होगा। बाकी आगे ये बताया गया है कि डीएलएड प्रशिक्षण 2017, 2019, 2022 परीक्षा वर्ष जुलाई 2023 का परीक्षा फल, यानी कि जो अल्टरनेट बैच होते हैं ना, जो 2015, 18 और 2023 ये वाले जो आपके बैच हैं 2015, 2018, इनका जो रिजल्ट होता है वो इस वेबसाइट पे आता है। और जो 2017 के अल्टरनेट में होते हैं 17, 19 और 22, इनका रिजल्ट जो है वो U P D L Ed info dot in इस वेबसाइट पे आता है। और इसको लेकर के यही लिखा है कि ये भी आपका आठ दस दो हज़ार तेईस दोपहर दो बजे से आप वेबसाइट पर देख पाएंगे। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। बाकी इस चीज़ को ध्यान दीजिए कि इतने ज़्यादा अभ्यर्थी फेल क्यों हो रहे हैं और एक बार में बैक क्लियर कर लीजिए, क्योंकि जब आप बैक क्लियर करने के लिए पेपर देते हैं तो आपके ऊपर और ज़्यादा प्रेशर हो जाता है, तो फिर और ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो यही था हमारे इस अपडेट में। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।